विदेश मंत्री एस जयशंकर ने एक बार फिर स्पष्ट किया है कि खालिस्तान समर्थक आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या पर कनाडा में जो कुछ भी हो रहा है वो उनकी आंतरिक राजनीति के कारण है। इस हत्याकांड का भारत से कोई भी लेना देना नहीं है। जयशंकर ने Justin ट्रूडो द्वारा भारत की आलोचना पर पूछे गए सवाल पर टिप्पणी भी की है। पत्रकारों से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा, खालिस्तान समर्थकों का एक वर्ग कनाडा के लोकतंत्र का इस्तेमाल कर वहां एक लॉबी बना रहा है। वो एक वोट बैंक बन गया है। कनाडा में सत्तारूढ़ पार्टी के पास संसद में बहुमत नहीं है और कुछ दल खालिस्तान समर्थक नेताओं पर निर्भर हैं। उन्होंने कहा, हमने उन्हें कई बार समझाया है कि वो ऐसे लोगों को वीजा, वैधता या राजनीतिक स्थान ना दें जो भारत और कनाडा के रिश्तों के लिए समस्या पैदा कर सकते हैं, लेकिन कनाडा ने हमारी एक बात नहीं सुनी। कनाडा पुलिस ने खालिस्तान समर्थक आतंकी हरदीप सिंह निज्जर के कथित तीनों हत्यारों की पहचान उजागर करते हुए उनकी तस्वीरें भी साझा की हैं। इनकी पहचान करण बरार, कमलप्रीत सिंह और करणप्रीत सिंह के रूप में की गई है। ये तीनों भारतीय नागरिक हैं और कनाडा के एडमंटन में रहते हैं। इनके खिलाफ हत्या और हत्या की साजिश रचने का आरोप है और पुलिस ने इन्हें शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया था। आपको बताते चले कि भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने शनिवार को कहा कि खालिस्तान अलगाववादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या पर कनाडा में जो कुछ भी हो रहा है वो ज्यादातर उनकी आंतरिक राजनीति के कारण है और उसका भारत से कोई भी लेना देना नहीं है। कनाडा के प्रधानमंत्री Justin ट्रूडो भारत की आलोचना क्यों कर रहे हैं, इस सवाल का भी जवाब जयशंकर ने अपनी बात में कहा है। उन्होंने ये भी कहा कि देश को विकसित भारत बनाने के लिए विदेश सहित विभिन्न क्षेत्रों में और सुधार लाने के लिए नरेंद्र मोदी जैसे मजबूत और एक्टिव प्रधानमंत्री की जरूरत है। विदेश मंत्री ने कहा कि विश्व स्तर पर भारत की छवि अब वास्तव में पहले की तुलना में बहुत बेहतर हुई है। कनाडा एक अपवाद है। विभिन्न देशों के प्रमुख भारत और उसके प्रधानमंत्री की प्रशंसा कर रहे हैं। एस जयशंकर ने कहा कि खालिस्तान समर्थक लोगों का एक वर्ग कनाडा के लोकतंत्र का उपयोग कर रहा है, एक लॉबी बना रखा है और वोट बैंक बन गया है। कनाडा में सत्तारूढ़ पार्टी के पास संसद में बहुमत नहीं है और कुछ पार्टियां खालिस्तान समर्थक नेताओं पर निर्भर हैं। हमने उन्हें कई बार ऐसे लोगों को वीजा, वैधता या राजनीतिक स्थान देने के लिए मना किया जो उनके और हमारे रिश्तों के लिए समस्या बन सकता है, लेकिन कनाडा सरकार ने कुछ नहीं किया। पिछले साल सितंबर में निज्जर की हत्या में भारतीय एजेंटों की संभावित संलिप्तता के कनाडाई प्रधानमंत्री Justin ट्रूडो के आरोपों के बाद भारत और कनाडा के बीच संबंधों में गंभीर तनाव आ गया था। भारत ने ट्रूडो के आरोपों को बेतुका और प्रेरित बताकर खारिज कर दिया था। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।